हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे सेकंड चैनल जिसका नाम है आपसे कुछ बातें। और थंबनेल देख के तो आप समझ ही गए होंगे कि मैं आज किस बारे में बात करूंगा। जी हाँ, लिखावट क्या सुधर सकती है और अगर सुधर सकती है तो उसे कैसे सुधारें। तो एक बच्चे ने मुझे कमेंट करके पूछा था कि सर लिखावट कैसे सुधारी जाती है या क्या लिखावट सुधर सकती है। तो देखिए, इसका सीधा सा जवाब है कि लिखावट अभ्यास से ही सुधर सकती है। इसका एक सिंपल है, लेकिन फिर भी अभ्यास करें तो किस तरीके से करें और लिखावट जो है आपको सुधारने में कौन-कौन से स्टेप उठाने पड़ेंगे और जिसके आधार पर आप लिखावट को और अच्छा बना सकते हैं। देखिए, हर बच्चे की अलग-अलग राइटिंग आती है, किसी की अच्छी आती है, किसी की मीडियम आती है, किसी की थोड़ी ख़राब भी आती है। लेकिन आज मैं जो आपको टिप्स दूंगा उसमें यदि आपकी राइटिंग मीडियम और ख़राब भी आती है तो भी आप उसको बहुत अच्छा लिख सकते हैं। और उसका जो है तरीका है वो थोड़ा सा डिफरेंट होगा और आप जो लिखेंगे, लिखावट के बीच में जो भी आप छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखेंगे तो आपकी भी लिखावट बहुत अच्छी आएगी। तो बस सोचना होता है कि कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हो सकती हैं। तो सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि लिखावट आप अभ्यास से सुधार दोगे, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया है। तो अभ्यास अच्छा होगा तो लिखावट आपकी बहुत अच्छी आएगी। जैसे आप नॉर्मल घर में देखते हैं कि आपकी माताजी जब रोटियां बेलती हैं तो बिल्कुल गोल आती हैं, जबकि आप बेलते हो तो रोटियां उतनी गोल नहीं आ पाती। तो इसका सीधा सा ये जवाब है कि माताजी का अभ्यास बहुत ज़्यादा है, वो सालों से ही रोटियां बेल रही हैं, लेकिन आपका उस क्षेत्र में इतना अभ्यास नहीं है तो आपकी रोटियां गोल नहीं आती। यहाँ पे यही बात है। तो वही चीज़ है कि आप लिखावट जो है, आपका जितना ज़्यादा अभ्यास होगा लिखावट उतनी ही ज़्यादा खिलती है। लेकिन समस्या ये है कि आपका अभ्यास उतना है नहीं, तो आपकी लिखावट थोड़ी सी वीक रह गई। कोई भी चीज़ है जिस चीज़ में आपका अभ्यास बहुत ज़्यादा हो जाता है तो वहाँ पे आप उस चीज़ को बखूबी कर पाते हैं, बहुत अच्छे से कर पाते हैं। फिर भी मैं आपको कुछ पॉइंट दे देता हूँ जिसके आधार पर आप लिखावट बहुत अच्छी कर सकते हैं। देखिए, तो ये मैंने चार पॉइंट आपके लिए बनाए हैं और इसी आधार पर हम ये समझेंगे कि लिखावट आप कैसे सुधार सकते हैं। जैसे शब्दों के बीच में पर्याप्त अंतर देकर आप जो भी शब्द लिखते हैं, जैसे यहाँ पे शब्द लिखे हैं तो आप देख सकते हैं कि इनके बीच में लगभग पर्याप्त अंतर है। तो जब भी आप एग्ज़ाम में लिखें या कुछ भी, तो आपको पहले तो प्रैक्टिस करनी चाहिए, लेकिन जब आप एग्ज़ाम में लिखते हैं तो आपको शब्दों के बीच में पर्याप्त अंतर देना है। तो आपकी राइटिंग यदि थोड़ी बहुत गड़बड़ भी आती है तो आप उसको वहाँ पे मेंटेन कर पाओगे।
और शब्द के ऊपर वाली लाइन को सीधा रखकर। तो जैसे आप शब्दों के बीच में पर्याप्त अंतर दे रहे हैं तो उनके ऊपर जो शब्द के ऊपर ये लाइन आपको दिखती है, ये आपको कोशिश करना है कि ये लाइन आपकी सीधी रहे, क्योंकि अगर ये लाइन इधर से चली जाएगी या कभी-कभी जल्दबाजी में ऊपर निकल जाती है या इस तरीके से हो या बीच में यहाँ पे थोड़ा सा या झुक जाती है, तो इससे वो अक्षर उतना प्रभावी नहीं दिखता। तो कोशिश क्या करना है, सबसे पहली बात क्या है कि शब्दों के बीच में आपको पर्याप्त अंतर देकर लिखना है। और दूसरा क्या है कि जो ऊपर की लाइन होती है, ये आपको कोशिश ये करनी है कि ये सीधी लाइन रहे। तो शुरुआत में थोड़ा आप धीमा लिखेंगे तो इन चीज़ों पर गौर कर पाएँगे। तो ये जो तीसरा पॉइंट आपको मैंने बताया है, ये उसी को इंडिकेट करता है कि शुरुआत में जब आप यदि ट्रेनिंग कर रहे हैं कि मुझे लिखावट सुधारनी है, तो आप शुरुआत में थोड़ा धीमा लिखें। अब तीसरे पॉइंट से चौथा पॉइंट बिल्कुल रिलेट करता है कि आप लिखने का मटेरियल कहाँ से लाओगे। तो चौथा जैसे पॉइंट है कि रोज़ एक पेज लिखने का अभ्यास करके, तो ये लिखने का मटेरियल कैसे, तो बड़ा ही सिंपल है, जो भी आपने आंसर याद किया है उसको आप लिख के देखिए। देखिए, लिख के देखना बड़ा ही इम्पोर्टेंट होता है क्योंकि आपको एग्ज़ाम में लिख के ही बताना पड़ता है। तो आप क्या करें, जो भी आंसर आप लिख रहे हैं उसको सबसे पहले आपने याद तो कर लिया है, उसको आप रजिस्टर में, रफ रजिस्टर में लिख के देखें। तो आप लिख के देखोगे तो यहाँ पे दो काम होंगे। पहला काम ये होगा कि आपका जो आंसर आपने याद किया है उसकी प्रैक्टिस हो रही है, और दूसरा लिखावट सुधरने की भी प्रैक्टिस हो रही है। तो ध्यान रखिए, अब आप जो आंसर लिखते हो उसी में आपको ये तीन पॉइंट ध्यान देना है। जैसे आपने कोई भी आंसर याद किया तो अब आप उसको रफ में लिखोगे तो कौन-कौन सी बातें आपको ध्यान रखनी है वो ज़रा ध्यान से सुनिए। शब्दों के बीच में पर्याप्त अंतर देकर, यही बात जो मैंने आपको पहले बताई है कि, और शुरुआत में थोड़ा सा कैसा लिखें, धीमा लिखें, क्योंकि आप एग्ज़ाम में तो लिख नहीं रहे हैं, तो थोड़ा सा आप धीमा लिखें, जिससे क्या होगा, आपको एक लिखने की जो रिदम होगी वो प्राप्त हो जाएगी। लिखने की भी एक रिदम होती है, यानी लिखने का अपना एक तरीका होता है। वो कैसे आता है, आपकी जो नेचुरल स्पीड होती है उसको थोड़ा सा कम कीजिए, यानी कि थोड़ा सा धीमा कीजिए, ताकि आप अक्षर को प्रॉपर टाइम दे सकें, उसको बनाने में प्रॉपर टाइम दे सकें। जैसे आप ये ला शब्द लिखते हैं तो आप जल्दबाजी में ला को पूरा नहीं बनाते और पूरा टाइम नहीं देते, तो क्या होता है उससे राइटिंग जो है, आपकी जो लिखावट है उस पर असर आता है। तो शुरुआत में जब आप धीमा लिखोगे तो वो प्रॉपर टाइम जो है वो शब्द को मिलेगा, और वो जब लिखेगा पूरी तरीके से तो फिर वो अच्छा लगेगा देखने में।
और शब्द के जो ऊपर वाली लाइन है उसको आपको कैसा रखना है, सीधा रखना है। तो बस ये बेसिकली चार पॉइंट थे जिसके आधार पर मैं आपको शॉर्ट में बताना चाहता हूँ कि राइटिंग जो है आप सुधार सकते हैं या उसमें थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं। हालांकि बहुत अच्छी राइटिंग यदि आपको करना है तो मैं पहले ही बता चुका हूँ, ये अभ्यास से आएगी और ये अभ्यास जो है चार पॉइंट कहीं ना कहीं अभ्यास को ही दिखा रहे हैं। तो सबसे बेसिक लाइन यही है कि यदि आपको अपनी लिखावट सुधारनी है तो आपका बेसिक लाइन यही है कि अभ्यास अच्छा होना चाहिए, क्योंकि इंग्लिश में एक कहावत है, प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट। इसका हिंदी में अर्थ हुआ कि अभ्यास मनुष्य को पूर्ण बनाता है। तो जितना ज़्यादा आपका अभ्यास होगा किसी भी फील्ड में, उतने ही आप उसमें मास्टर हो जाओगे। तो यही आपको ध्यान रखना है अपने जीवन में। और लिखावट सुधारने का कोई भी शॉर्टकट नहीं होता, मैं आपसे किसी भी तरीके का झूठ नहीं बोलना चाहता। लिखावट सुधारने का कोई शॉर्टकट नहीं है, बस आपको ध्यान रखना है कि मेहनत से ही सब कुछ हासिल किया जा सकता है और उसके लिए लिखावट यदि आपको सुधारनी है तो अभ्यास करना बेहद ही ज़रूरी है। तो रोज़ एक पेज लिखने का कोशिश करें, रोज़ एक पेज लिखें, कम से कम एक पेज तो आप लिख ही सकते हैं, तो आपकी बोर्ड परीक्षा तक जो राइटिंग है उसमें कुछ ना कुछ ज़रूर सुधार होगा। और यदि आपको ये जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और थोड़ा सा अपने जीवन में भी इसको अप्लाई करें। तो थैंक यू.